हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है संयम और आज मैं आपके सामने लाया हूँ कि 15,000 से नीचे नीचे आप कौन कौन से फ़ोन परचेज़ कर सकते हैं और उनकी सारी स्पेसिफिकेशंस वगैरह। तो मैं एक एक करके आपके सामने फ़ोन बताता रहूँगा और उनको अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट पे उनकी प्राइसिंग के साथ उनकी स्पेसिफिकेशंस दिखाता रहूँगा। तो सबसे पहला फ़ोन है Le Eco Le2, जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ फ़िलहाल। ये ली टीवी का फ़ोन है, Le Eco Le2। तो इसकी प्राइसिंग वगैरह हम चेक कर लेते हैं एक बार कि क्या प्राइसिंग और क्या स्पेसिफिकेशंस है। मैं आपको उसी के हिसाब से सारी चीज़ें बता दूंगा। तो ये मैंने फ्लिपकार्ट की साइट खोली है, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे हम सर्च करेंगे ली टू, तो ये सर्च हो रहा है। जियो का हमारा नेट चल रहा है इसमें, तो इसमें कोई वोल्टी की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप जैसे कि देख सकते हैं कि 12,000 का फ़ोन है, इसके साथ एक्सचेंज ऑफर भी है। अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं तो इसके साथ एक्सचेंज ऑफर भी आपको मिल जाएगा। तो ये आपको दो कलर में मिलता है, एक रोज़ गोल्ड और एक, तीन कलर में मिलता है, sorry, rose gold, grey and simple gold में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक गोल्ड है, एक रोज़ गोल्ड है और एक ग्रे है। तो हम कोई भी एक रोज़ गोल्ड का कलर खोल लेते हैं और उसमें नीचे स्पेसिफिकेशंस वगैरह और फ़ोन को चेक कर लेते हैं कि फ़ोन दिखने में कैसा है। तो अगर मैं स्पेसिफिकेशंस की बात करूं तो यहाँ पे स्पेसिफिकेशंस आ गई हैं कि इसमें तीन जी बी की रैम है, बत्तीस जी बी की इंटरनल है, फाइव पॉइंट फाइव की full H D one zero eight zero की डिस्प्ले है, सिक्सटीन मेगा पिक्सल का प्राइमरी कैमरा है और एट का फ्रंट है, तीन हज़ार एम एच की बैटरी है और एक स्नैपड्रैगन का सिक्स फिफ्टी टू का प्रोसेसर दिया गया है। अगर मैं और इसके डीप में जानने की कोशिश करूँ तो इसमें आपको रेजोल्यूशन वगैरह दिखाई देंगे। एड्रीनो फाइव टेन का जी पी यू दे रखा है इसमें, मार्शमेलो के साथ ये आता है। प्रोसेसर की स्पीड इसकी वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक की गई है। फोर जी की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें, जियो के सिम आराम से चलेगी। सिक्सटीन मेगा पिक्सल का एफ टू पॉइंट ज़ीरो के साथ आता है और फ्रंट कैमरा जो है एट मेगा पिक्सल का वो एफ टू पॉइंट टू एपेचर के साथ आता है। तो इसमें आप फोर के रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं एट थर्टी फ्रेम्स पर सेकेंड। तो इसकी ये बहुत अच्छी बात है कि आप इसमें फोर के रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसमें नैनो सिम डलती है, पर इसके जो वीक पॉइंट्स हैं, ये तो हो गए सारे इसके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स। वीक पॉइंट्स हैं इसमें जैक नहीं मिलेगा आपको। आप पूरा फ़ोन चेक कर लीजिए, इसमें आपको जैक नहीं मिलेगा। ये I R blaster है, जैक नहीं है। आपको कहीं पे भी जैक नहीं मिलेगा। आपके इसके साथ एक अडाप्टर दिया जाता है जो कुछ इस तरीके से होता है, अडाप्टर होगा ये। तो ये अडाप्टर आपको मिलेगा। इसमें आपको यहाँ पे और यहाँ पे ऐसे आप इस पर कनेक्ट कर सकते हैं और फिर आप इसमें कोई भी जैक एम पी थ्री जैक इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा फर्स्ट फ़ोन ली एको का ली टू। अब हम जाते हैं अपने सेकंड फ़ोन पे जो है Redmi Note 3।
Redmi Note 3 Redmi Note 3 की प्राइसिंग और Le Eco की प्राइसिंग बिल्कुल सेम है, पर कुछ स्पेसिफिकेशंस का डिफरेंस है तो हम पहला वाला खोल लेते हैं सिल्वर कलर का। तो स्पेसिफिकेशंस पे आते हैं नीचे इसमें। तो इसमें भी आपको तीन जीबी की रैम, बत्तीस जीबी की इंटरनल दी जाती है, पर इसमें एक्सपेंडेबल है बत्तीस जीबी और आप एक मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं, मतलब इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है। Le Eco में अगर मैं आपको बताना भूल गया हूँ तो हाइब्रिड सिम स्लॉट नहीं मिलेगा, उसमें सिर्फ आप दो सिम डाल सकते हैं, नैनो सिम, उसमें कोई भी मेमोरी कार्ड नहीं डाल सकते आप। इसमें भी सोलह मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और पाँच का फ्रंट मिलता है, Le Eco में आठ का फ्रंट था। इसकी battery five A four zero five zero M H की बैटरी मिलेगी, मतलब चार हज़ार पचास एम एच की बैटरी मिलती है आपको। और स्नैपड्रैगन का सिक्स फिफ्टी मिलता है और उसमें सिक्स फिफ्टी टू मिला था। तो ये कुछ डिफरेंस है। इसमें आप फोर के रिकॉर्डिंग नहीं कर पाएंगे, तो वैसे भी फोर के रिकॉर्डिंग का इतना कोई इशू नहीं होना चाहिए, फोर के रिकॉर्डिंग इसमें नहीं होगी। बाकी सब इसमें आप में आपको इसमें जैक मिलेगा और कव इसमें कलर्स भी काफ़ी सारे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं सिल्वर है, गोल्ड है, डार्क ग्रे है, तो ये सारे कलर्स आपको इसमें मिल सकते हैं। नेक्स्ट फ़ोन की तरफ हम जाते हैं अपना, तो हमारा है अगला फ़ोन है Lenovo Phab 2, Lenovo Phab 2। तो जैसा कि आप देख सकते हैं Lenovo Phab 2 अभी ये लॉन्च नहीं हुआ है, इसकी लॉन्च एक दो दिन बाद होने वाली है, तो मैं आपको पहले ही इसकी स्पेसिफिकेशंस सारा सारे सब कुछ बता देता हूँ। एक्चुअली मैंने Lenovo Phab 2 Plus के बारे में सर्च करना है, तो I am sorry, Lenovo Phab 2 Plus। तो Lenovo Phab 2 Plus को हम सर्च करते हैं और ये हो रहा है सर्च। इसमें Lenovo Phab 2 Plus नहीं है तो हम अमेज़न खोल लेते हैं एक बार, इसमें सर्च कर लेते हैं Lenovo का Phab 2 Plus। ऐसे ही सर्च करते हैं तो हो सकता है आ जाए Lenovo का Phab 2 Plus, और ये हमारे सामने आ गया है। एक्चुअली मैंने लिखा गलत था तो उसी चक्कर में हो रहा था ये। तो Lenovo का Phab 2 Plus जैसे कि आप देख सकते हैं खुल रहा है। नेट की स्पीड I don't know क्यों स्लो आ रही है, खुल जा भाई। Lenovo Phab 2 Plus, तो फ़ोन हमारा खुल गया है, इसमें Lenovo Phab 2 Plus हमने खोला है, ये है एग्जैक्टली 15,000 लेस वन का, तो 14,999 का फ़ोन आपको मिलेगा। इसकी स्पेसिफिकेशंस मैं आपको बता देता हूँ। स्पेसिफिकेशंस हैं इसकी 13 मेगापिक्सल का प्राइमरी ड्यूल कैमरा मिलता है। जी हाँ, इसमें दो कैमरा मिलते हैं आपको पीछे। एक बार मैं आपको अगर दिखाने की कोशिश करूँ फ़ोटो में तो इसमें आप देख सकते हैं, तो दो कैमरे आपको इसमें मिलेंगे। ये देखिए, आपको इसमें दो कैमरे मिलते हैं, एक ये वाला और एक ये वाला, और इसमें ड्यूल टोन एलईडी फ्लैश भी मिलती है आपको। नेक्स्ट स्पेसिफिकेशन की बात कर रहे हैं तो एफ टू का एपेचर है और फ्रंट कैमरा इसका 8 मेगापिक्सल का है। 6.4 इंच का फ़ोन है ये। जी हाँ, बहुत बड़ा फ़ोन है, एक टैबलेट की तरह बड़ा फ़ोन है। और 1920 बाई 1080 की इसको डिस्प्ले मिलती है। 2.5 कर्व्ड गोरिल्ला ग्लास है इसका, मार्शमेलो के साथ आता है। 1.3 गीगा हर्ट्ज़ पे प्रोसेस्ड, 1.3 गीगा हर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है इसका processor. And next is expandable है, इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट आपको मिलता है, तो ये एक्सपेंडेबल है। और जहाँ तक बात करें जियो की, तो इसमें जियो फर्स्ट क्लास एकदम चलेगी। वोल्टी का सपोर्ट है कि आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पे four G VoLTE all metal body है। तीनों फ़ोन जो भी मैंने आपको अभी तक दिखाया है उसमें ऑल मेटल बॉडी आपको तीनों में मिलेगी। ये Le Eco का जो फ़ोन है ये भी पूरा मैं आपको सुनाने की कोशिश करूँ तो पूरा मेटल का है ये, ये फ़ोन भी। तो सारे फ़ोन आपको मेटल के मिलते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। बाकी बात करें तीन जी बी की रैम है, ब्लूटूथ, वाईफाई सब कुछ इसमें आपको मिलता है। वेट है इसका 218 ग्राम का, तो थोड़ा सा भारी फ़ोन है। इसकी बैटरी, बैटरी की वजह से ये फ़ोन चलता है, तो बैटरी इसकी 4000 एम एच की आपको बैटरी इसमें मिल जाएगी। तो अगर आप देखना चाहें तो ये फ़ोन भी देख सकते हैं। मैं आपको इसको दिखाने की कोशिश करूँ तो ये अभी अभी लॉन्च हुआ है, एक हफ्ते पहले ही लॉन्च हुआ है। ये कुछ इस तरीके से आपको फ़ोन दिखेगा। तो फ़ोन देखने में तो अच्छा है, गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी है, और आजकल कुछ ऑफर चल रहे हैं तो जे बी एल के ईयरफोन्स भी इसके साथ फ्री मिल रहे हैं। अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो जे बी एल के ईयरफोन्स इसके साथ फ्री मिल रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं J B L earphones free. Grey colour में है ये वाला, एक शैम्पेन गोल्ड में भी, एक सॉरी गोल्ड में आता है, सिंपल गोल्ड में आता है। तो ये था हमारा थर्ड फ़ोन हमारी लिस्ट में। फोर्थ फ़ोन के लिए मेरे को थोड़ी कंफ्यूजन थी कि मैं Lenovo K5 का नाम लूँ या K6 का। तो मैं आपको K6 के बारे में बताना चाहता हूँ। K6 I know 10,000 से नीचे आ जाएगा, लेकिन K6 जो फ़ोन है वो बहुत ही कमाल का फ़ोन है। तो मैं अगर Lenovo का K6 सर्च करूँ तो मैं आपको उसकी स्पेसिफिकेशंस वगैरह सब और प्राइसिंग आपके सामने ही उसकी दिखा देता हूँ। K6 इसमें नहीं है तो हम फ्लिपकार्ट पे जाते हैं, Lenovo का K6 सर्च करते हैं।
Lenovo K six power Lenovo K six power आप जैसे कि देख सकते हैं कि अभी इसकी सेल ख़त्म हो गई तो दोबारा ये लॉन्च मतलब इसकी दोबारा से सेल आएगी। तो फ़ोन दिखने में कुछ सिंपल है Redmi Note 3 जैसे S Redmi Note 3 जैसा ही दिखता है फ़ोन। जैसे कि आप देख सकते हैं Redmi Note 3 जैसा ही फ़ोन दिखता है। इसमें बस जो स्पीकर्स हैं वो दो स्पीकर आपको मिलते हैं और इसमें कुछ ऑफ़र भी चल रहा है कि आप देख सकते हैं एक्सिस बैंक का कार्ड है आपके पास तो फाइव परसेंट का ऑफ़ मिलेगा और नेक्स्ट सेल आपकी थर्टीन DECEMBER को होगी। नेक्स्ट हम चलते हैं स्पेसिफिकेशंस पे। तीन जी बी की रैम है, बत्तीस जी बी और एक्सपेंडेबल है, इसका भी हाइब्रिड सिम स्लॉट है। स्क्रीन थोड़ी छोटी है, पाँच इंच की स्क्रीन फुल एच डी आपको मिल जाएगी। थर्टीन मेगापिक्सल का कैमरा है और एट का फ्रंट है। कैमरा भी सो सो है camera, thirteen megapixel is not so bad. Snapdragon का फोर थर्टी मिलता है इसके साथ। वोल्टी सपोर्ट इसमें भी है। नेक्स्ट अगर हम आपको नीचे दिखाने की कोशिश करें तो वोल्टी सपोर्ट फोर जी आपको दिखाई दे जाएगा यहाँ पे। और ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, वन पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है। एंड्रॉयड सिक्स पॉइंट ज़ीरो पॉइंट वन आपको इसमें बॉक्स में मिलता है। अड्रीनो का फाइव ज़ीरो फाइव का जी पी यू आपको मिल जाएगा एट फोर फिफ्टी मेगाहर्ट्ज़ पे। फाइव पॉइंट मल्टी टच है इसमें। एक साल की वारंटी वगैरह के साथ आपको ये मिलता है। तो के फाइव और के सिक्स में मेरे को थोड़ा डाउट था तो लेकिन के फाइव जो है वो थोड़ा पुराना हो गया तो मैंने इसलिए उसको लिस्ट में नहीं लिया फिलहाल। के सिक्स अभी अभी लॉन्च हुआ है तो थोड़ा ये अपग्रेडेड वर्जन है के फाइव का। नेक्स्ट हमारा है Mi Max का। M I Max M I Max हम सर्च करते हैं कि इसमें है या नहीं है। Mi Max इसमें नहीं है तो हम यहाँ पे जाएंगे अमेज़न पे Mi Max सर्च करेंगे कि Mi Max अमेज़ोन पे है भी या नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हैं अमेज़ोन पे Mi Max है और इसकी प्राइसिंग हो गई है कम। ये था फिफ्टीन थाउजेंड का और अब मिल रहा है थर्टीन थाउजेंड का। तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि थर्टीन थाउजेंड का हमको मिल रहा है और यूज्ड वन मिल रहा है। तो मतलब अभी ये इसकी सेल स्टार्ट नहीं हुई है दोबारा। लेकिन फ़ोन की अगर हम स्पेसिफिकेशंस और लुक की बात करें तो फ़ोन कुछ इस प्रकार आपको मिलेगा। ये थ्री एस प्राइम की तरह दिखता है पीछे से बिल्कुल, और काफ़ी बड़ा सिक्स पॉइंट फोर इंच का ये भी फ़ोन है, तो काफ़ी बड़ा फ़ोन है ये भी। चलते हैं सीधा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर। छः पॉइंट चार इंच का फ़ोन मिलेगा आपको। बैटरी कमाल की मिलेगी। बैटरी का साइज़ है फोर एट फाइव ज़ीरो मेगाहर्ट्ज़, मतलब चार हज़ार आठ सौ पचास एम एच की बैटरी आपको इसमें मिल जाएगी। स्नैपड्रैगन का सिक्स फिफ्टी मिलता है। तीन जी बी के रैम, बत्तीस जी बी इंटरनल, एक्सपेंडेबल है, ड्यूल्स मतलब हाइब्रिड स्लिम हाइब्रिड स्लॉट आपको मिलता है। और ए फिफ्टी थ्री और ए सेवेंटी टू पे है। हेक्सा कोर प्रोसेसर है। This is not an octa core processor, this is an hexa core processor, मतलब दस कोर का प्रोसेसर है ये, तो इसकी स्पीड तो लाजवाब रहेगी।
वैसे फिफ्टीन थाउजेंड का फ़ोन था यार, लेकिन जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक यूज्ड फ़ोन वो दिखा रहे हैं कि थर्टीन थाउजेंड का मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको और किसी साइट पे दिख जाए ये फ़ोन या एम आई की साइट पे दिख जाए या एम आई के ऐप में मिले तो ये फ़ोन आपको फिफ्टीन थाउजेंड का मिलेगा। फोर जी इसमें सपोर्ट करता है, वोल्टी सपोर्ट है, आई आर ब्लास्टर है, फिंगरप्रिंट सेंसर है, जायरोस्कोप, प्रॉक्सिमिटी सेंसर, ये सारे सेंसर आपको हर फ़ोन में मिलेंगे जो जो मैंने आपको अभी तक दिखाए हैं। तो डेंसिटी की बात कर लें या तो 1920 की डेंसिटी है, 1920 का आपको पिक्सल रेजोल्यूशन मिलेगा, 342 की पिक्सल डेंसिटी। डेंसिटी थोड़ी कम है, आजकल 400 की डेंसिटी नॉर्मल हो गई है, हर फ़ोन में मिलती है आपको। और इसके मेरे ख्याल से दो वो आते हैं कि एक तीन जी बी और बत्तीस जी बी का और एक चार जी बी और चौंसठ जी बी का आता है, लेकिन अभी ये फ़िलहाल नहीं दिखा रहा है। तो हम अपनी वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो do not forget to give this video huge thumbs up, और हमारे चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो ज़रूरत से ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए ऐसी बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस लाते रहेंगे। Thank you.